Good evening dear students. एक तो प्यारे बच्चों, जिस कैमरा से मैं शूट करता हूँ आज मेरे पास वो नहीं है, दूसरा है, तो there may be some quality issue with this video. Secondly, आज हम फिजिक्स की एक नई ब्रांच के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, या ये कह सकते हैं कि नई ब्रांच हम शुरू करने वाले हैं, क्योंकि प्यारे बच्चों अब जो नेक्स्ट सेमेस्टर शुरू होने वाला है उसमें मुझे ये सब्जेक्ट पढ़ाना है। अगर हम दूसरे ब्रांचेज की कंपैरिजन में इस ब्रांच को देखें तो ये ब्रांच फिजिक्स के किस पार्ट में एडजस्ट होता है, ठीक है, उस बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि फिजिक्स के बहुत सारे पार्ट हैं। मोस्ट पॉपुलर पार्ट है जैसे क्लासिकल मैकेनिक्स है, क्वांटम मैकेनिक्स है, स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स है, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स है। लेकिन ऐसा ही एक हमारा ब्रांच है जिसको हम, जैसे मैंने बोला इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, तो ऐसी एक ब्रांच है हमारा electronics, आपने सुना भी होगा। और मेरे हिसाब से electronics आज इस टाइम पे दुनिया का कोई भी फील्ड ऐसा नहीं है जो electronics से अछूता हो। चाहे आप ये जो वीडियो देख रहे हैं ये बिना electronics के पॉसिबल नहीं है प्यारे बच्चों। इवन मेडिकल इंडस्ट्री में भी जितनी भी मशीनें हैं, आप कहीं भी चले जाओ, हर जगह आज electronics है। यानी सबसे ज़्यादा अगर एप्लीकेशन हमारे लाइफ में आज के टाइम में है और जिसने हमारे जीवन को एक क्रांतिकारी ढंग से बदला है तो वो electronics है। तो प्यारे बच्चों, electronics एक्चुअल में लाई कहाँ करता है हमारे पूरे फिजिक्स के फ्रेमवर्क में, वो हम इसको समझेंगे। एक्चुअल में बच्चों ये electronics एक प्रकार से क्लासिकल साइंस नहीं है हमारी। क्लासिकल साइंस जो 1900 से पहले की है, और इसमें जो ये कह सकते हैं कि हम एक प्रकार का कि जैसे क्वांटम मैकेनिक्स हमारा एक मॉडर्न फिजिक्स है, तो electronics एक मॉडर्न साइंस आप समझ सकते हो। और electronics प्यारे बच्चों हम प्योर फिजिक्स वाले स्टूडेंट भी पढ़ते हैं और इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट भी पढ़ते हैं। तो पहले तो हम ये देखते हैं कि एक्चुअल में लाई कहाँ करता है, कहाँ से इमर्ज हुआ, क्या ये मेन जो है इसका ओरिजिन रहा है। तो प्यारे बच्चों बेसिकली तो अगर आप electronics को समझें तो इसमें जो भी प्रिंसिपल्स इन्वॉल्व हैं वो सारे वही प्रिंसिपल्स इन्वॉल्व हैं जो प्यारे बच्चों इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म में अप्लाई होते हैं। यानी वही ओम्स लॉ, किरचॉफ्स लॉ, और हमारे इलेक्ट्रिसिटी में और थे, मैग्नेटिज्म में थे जैसे Ampere circuital law, Biot Savart's law. तो इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के जो लॉ आप लोगों ने पढ़े हैं वही यहाँ पर अप्लाई होने हैं और उन्हीं का एप्लीकेशन electronics है, ऐसा आप कह सकते हो। और प्यारे बच्चों जब ये ब्रांच शुरू हुई थी तो इसका नाम electronics नहीं था, इसका नाम था रेडियो टेक्नोलॉजी।
एक्चुअल में हम ये मान सकते हैं, क्योंकि एक शार्प शुरुआत कहना ये तो हम कह नहीं सकते कि उस दिन से शुरू हुई। हुआ क्या था शुरू में, सर हर्ट्स ने एक्सपेरिमेंट किया एक, और in that experiment actually sir Hertz ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को over a distance of say few feets, few feet distance उनको डिटेक्ट किया और एक नई पॉसिबिलिटी का जन्म हुआ कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को कुछ डिस्टेंस पर आप डिटेक्ट कर सकते हो। तो वहाँ से दिमाग में, साइंटिस्ट लोगों के दिमाग में बात बैठी कि क्यों ना हम ईएम वेव को कम्युनिकेशन के लिए यूज करें। जैसे प्यारे बच्चों मैं बोल रहा हूँ और यहाँ पे कोई विद्यार्थी बैठा हो तो वो मेरे पास सुन सकता है ओवर सम डिस्टेंस। तो उन्होंने कहा जब आवाज़ से कम्युनिकेशन किया जा सकता है तो ऐसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से भी कम्युनिकेशन किया जा सकता है। एंड आफ्टर सम टाइम प्यारे बच्चों मार्कोनी, मार्कोनी ने क्या किया कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को कई मील दूर डिटेक्ट किया। यानी उन्होंने कहा कि it is possible, radio communication is possible. जब आप इतने दूर उसको डिटेक्ट कर सकते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को तो ये पॉसिबल है। और प्यारे बच्चों फिर उसी के साथ जो रेडियो कम्युनिकेशन था उसको पॉसिबल किया वैक्यूम ट्यूब्स ने। प्यारे बच्चों जॉन ए फ्लेमिंग ने सबसे पहले वैक्यूम ट्यूब बनाई। अब ये वैक्यूम ट्यूब क्या होती है वो ध्यान से सुनो। देखिए प्यारे बच्चों, वाटर, इससे हम बहुत अच्छे से फेमिलियर हैं। तो वाटर के कई रूप होते हैं प्यारे बच्चों। वाटर समुद्र में भी होता है, वाटर नदी में भी होता है, वाटर बाढ़ आती है उसमें भी होता है। लेकिन जब वाटर का एक कंट्रोल्ड फ्लो होता है तो वो हमारे लिए बहुत काम करता है। जैसे आप घर में देखिए कंट्रोल्ड फ्लो होता है वाटर का, तो आप उसमें टैप में पानी पी सकते हैं, आप एक जो बाथरूम में फुहारा होता है उससे आप नहा सकते हैं, आप अपनी गाड़ी को सर्विस स्टेशन पे धुला सकते हैं। कंट्रोल्ड फ्लो ऑफ वाटर है तो आप पौधों में पानी दे सकते हैं। कंट्रोल्ड फ्लो ऑफ वाटर है तो आप अपनी मर्जी से उस पानी को कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों इसी तरह जो हमारा electronics है इसमें जो सबसे बेसिक चीज़ है जो हमारे लिए काम करती है और जो जिसके कारण ये सारा दुनिया में जो कम्युनिकेशन फैला है उस सब में वो एक बेसिक चीज़ काम करती है, क्या? The controlled flow of current. जैसे हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं और मेरे सामने जो यहाँ पे कैमरा लगा है वो इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा है। पहले ही मैंने कह दिया कि this is not the, uh, previous camera which I was using, आज किसी कारण से वो मेरे पास नहीं है। तो प्यारे बच्चों इस कैमरे में भी क्या हो रहा है, मेरा वीडियो, मेरा ऑडियो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है। या रिकॉर्ड होने का मतलब क्या है कि there is some circuit in this camera and in that circuit in different part current is flowing in different amount and with different directions. But वो जो डिफरेंट अमाउंट का जो करंट का फ्लो है और वो करंट का जो डेफिनेट डायरेक्शन है वो एक किसी भी प्री प्लान प्रोग्राम के अकॉर्डिंग कंट्रोल्ड वे में फ्लो हो रहा है, ठीक है, एंड दैट्स द रिकॉर्डिंग। और हर तरह के कम्युनिकेशन सिस्टम ऐसा ही होता है। तो जो सबसे जो बेसिक जो हमारा बिल्डिंग ब्लॉक है electronics का, that is the controlled flow of electrons. ऐसा डिवाइस जिसमें हम इलेक्ट्रॉन को अपनी मर्जी से या सम प्रोग्राम के मर्जी से वो कंट्रोल फ्लो उसका हो सके, वही हमारा electronics में काम करेगा। तो सबसे पहला ऐसे डिवाइस बनाया गया 1904 में जॉन ए फ्लेमिंग ने। और उसमें क्या था प्यारे बच्चों, एक वैक्यूम ट्यूब थी, you know very well vacuum tube, एक कांच की ट्यूब है, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, दो इलेक्ट्रोड है, बीच में कोई एयर वगैरह कोई भी गैस नहीं है। That is an example of vacuum tube. तो उसमें उन्होंने क्या किया कि एक दिशा में करंट जा सकता था, दूसरी में नहीं जाता था। देखो जैसे कंडक्टर होता है, कंडक्टर के केस में क्या होता है प्यारे बच्चों, जैसे मान लीजिए ये मेरे पास सपोज मान लीजिए कोई कंडक्टर है, इसमें आप यहाँ से यहाँ करंट फ्लो करेंगे जाएगा, अगर आप यहाँ से यहाँ करंट फ्लो करेंगे तो भी जाएगा। But in case of vacuum tube which was invented by John A Fleming in 1904, इस तरफ करंट जाएगा, इस तरफ करंट नहीं जाएगा, यानी यूनिडायरेक्शनल था। इसलिए इसका नाम रखा गया Fleming valve, valve, V A L V E, valve. Valve means which works in a single direction. जैसे वन वे रोड नहीं होता है ट्रैफिक में कि this is one way, one way means आप जा सकते हैं आ नहीं सकते। तो इसी तरह वो जो हमारा वैक्यूम ट्यूब था वो एक वन वे रास्ता था electrons के लिए। Now dear student, 1907 Lee de Forest, उन्होंने इस वैक्यूम ट्यूब को थोड़ा मॉडिफाई किया। और प्यारे बच्चों ये electronics के इतिहास में एक बहुत रेवोल्यूशनरी आइडिया था। उन्होंने इस वैक्यूम ट्यूब में ग्रिड ऐड किया, यानी एक टर्मिनल और ऐड किया, पहले तो दो थे ही, एक तीसरा टर्मिनल और ऐड किया। And by adding this third terminal our vacuum tube can work as an amplifier, it can amplify weak signals. और प्यारे बच्चों ये उस समय की सबसे बड़ी जरूरत थी रेडियो कम्युनिकेशन के लिए, क्योंकि एक वीक सिग्नल है वो आगे जा नहीं सकता और हम उसको वहां पे क्रिएट दोबारा कर नहीं सकते क्योंकि वो उसका सोर्स तो बहुत दूर है। तो प्यारे बच्चों ली डी फॉरेस्ट ने by adding a grid in the vacuum tube उसको इस लायक बनाया कि अब सिग्नल जा सकता है, यानी वो सिग्नल को एम्पलीफाई कर सकता है, और we can say it is the first type of amplifier. और फिर रेडियो कम्युनिकेशन पॉसिबल हुआ, फिर उसी के बाद रेडियो के बाद फिर टीवी टेलीविजन कम्युनिकेशन भी पॉसिबल हुआ बाय यूजिंग वैक्यूम ट्यूब्स।
बट डियर स्टूडेंट, इनकी अपनी कुछ कमियां रही वैक्यूम ट्यूब्स की। और अभी जैसे हमने 1907 तक की बात की है, 1907 के बाद काम चला, वैक्यूम ट्यूब्स पे काम चला, उसके बेसिस पे डिवाइसेस भी बने, रेडियो कम्युनिकेशन भी हुआ। लेकिन प्यारे बच्चों मैं फिर कहूँगा कि वहाँ पर जो रेडियो कम्युनिकेशन था दैट वाज वेरी लिमिटेड। आज का जो रेडियो कम्युनिकेशन है, जैसे हमारा एफएम कम्युनिकेशन है, बड़ा कमर्शियल लेवल पे है, बड़ी अच्छी क्वालिटी आती है, वो ऐसा नहीं था। बस ये था कि you can communicate over a distance और very large distance. But in 1947, ठीक है, in 1947 three scientist working together in Bell Laboratory, okay, in Bell Laboratory the three scientist were William Shockley, W H Brattain and J Bardeen. In 1947 उन्होंने कहा कि ये जो कार्य आप इससे कर रहे हैं वैक्यूम ट्यूब से, ये कार्य आप with the help of germanium कर सकते हैं, with the help of silicon कर सकते हैं। यानी जो काम आप वैक्यूम ट्यूब से कर रहे थे वो काम अब आप सिलिकॉन या जर्मेनियम से कर सकते थे। और सिलिकॉन और germanium as compare to vacuum tubes बहुत छोटे थे। वैक्यूम ट्यूब्स के तो कोई नुकसान थे प्यारे बच्चों, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है कि वैक्यूम ट्यूब्स और बल्कि बहुत बड़े होते थे। अब आप इस बात का आइडिया लगा सकते हैं कि जो पहला जो टीवी बना था उसका साइज एक आपका, आप जिस कमरे में पढ़ रहे हैं ना उससे भी कुछ ना कुछ बड़ा था। पहला टीवी जो बना उसमें इतना बड़े साइज का था। कंज्यूम्स हाई पावर, उसको ऑपरेट करने के लिए बहुत हाई पावर की जरूरत पड़ती थी, क्योंकि वैक्यूम ट्यूब्स थे उसको ऑलरेडी वैक्यूम ट्यूब्स को हाई पावर की जरूरत पड़ती थी। रिक्वायर हाई ऑपरेटिंग वोल्टेज, जैसे इसमें बता दिया कि एक वैक्यूम ट्यूब को लगभग 100 वोल्ट के करीब की जरूरत पड़ती थी, और उसमें वैक्यूम ट्यूब्स भी बहुत सारी यूज होती थी। हैव लिमिटेड लाइफ, लाइफ छोटी थी, यानी कुछ समय बाद ये वैक्यूम ट्यूब्स अपने आप खराब हो जाती थी। एंड लेस रिलायबिलिटी और लो रिलायबिलिटी, यानी कि उनके ऊपर ज़्यादा भरोसा भी नहीं किया जा सकता था वैक्यूम ट्यूब्स पे। और प्यारे बच्चों इसमें एक बात मैंने लिखी नहीं है, आप लिख सकते हैं, they also require a cooling, separate cooling system, यानी वैक्यूम ट्यूब्स को ठंडा रखने के लिए एक अलग से कूलिंग सिस्टम भी थे। तो जो पहला टीवी बना, मैंने बताया जिसका साइज एक कमरे जितना था, उसमें बहुत सारे पंखे भी लगाए ताकि वो सिस्टम को क्या रखे, ठंडा रख सके। लेकिन 1947 में जब उन्होंने जो ली डी फॉरेस्ट ने जो काम किया था वैक्यूम ट्यूब एम्पलीफायर था, वही काम उन्होंने एक छोटे से टुकड़े से किया, सिलिकॉन जर्मेनियम से।
शुरुआत में जर्मेनियम यूज़ करते थे, बाद में प्यारे बच्चों फिर सिलिकॉन यूज़ करने लगे। आपने सुना भी होगा, एक अमेरिका में जगह है सिलिकॉन वैली, और इंडिया में भी बेंगलोर को बोलते हैं ना सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया। वो सिलिकॉन का जो वर्ड आया है ना, ये वहीं से आया है, because in every technology, the phone which you are using, the digital watch you are using, the remote control you are using, the TV you which you are watching, everywhere is silicon. Okay, and silicon इतना सस्ता है, इतना छोटा है, बहुत। यानी अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि एक टीवी जो एक कमरे के बराबर था और उसमें इतनी सारी कमियां थी, वो एक बिल्कुल जरा सा सस्ता सा सिलिकॉन, मिट्टी होती है, सिलिकॉन मिट्टी से बनता है, तो इतना अबंडेंट अमाउंट में होता है और इतना यूजफुल है हमारे लिए। तो प्यारे बच्चों 1947 में मैंने कहा ये दूसरा माइलस्टोन था। पहला milestone in the history of electronics 1907, the second milestone is 1947। <clears throat> तो प्यारे बच्चों इन्होंने भी पूरे उस इंडस्ट्री को बदल दिया। रेडियो, टीवी जो बहुत बड़े अमीर लोगों की चीज़ें होती थी, एक समय ऐसा था कि टीवी किसी के घर में होना वो इतना ही इक्विवेलेंट था जितने, जितना आज किसी के घर में मर्सिडीज होना, क्योंकि महंगा इतना होता था, क्यों चीज़ें इतनी सारी उस वैक्यूम ट्यूब पे काम करता था। तो प्यारे बच्चों फिर ये इतना सस्ता हुआ कि रेडियो टीवी सब घर घर में होने लगा और छोटा साइज होने लगा, ठीक है। फिर आपने देखा टीवी, आपने पुराने टाइम के अगर देखे हों, हालांकि उसमें सारी चीज़ें वैक्यूम ट्यूब में नहीं थी, लेकिन फिर भी लास्ट तक एक वैक्यूम ट्यूब तो उसमें लास्ट तक रही है, जो उसको पिक्चर ट्यूब कहते हैं। आपने पुराने टाइम के मॉनिटर देखे होंगे, पुराने टाइम के टीवी देखे होंगे, जो बड़े बल्कि बड़े बड़े होते थे साइज में, उसके अंदर कांच का एक बड़ा गोल सा होता था, that was a kind of vacuum tube, जो बहुत बाद में जाके हटा है। उसकी जगह फिर एलसीडी ने ली, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले ने, और अब उसकी जगह एलईडी ने ले रखी है। फिर प्यारे बच्चों तीसरा माइलस्टोन आया in the history of electronics, that was invention of MOSFET, metal oxide semiconductor field effect transistor. This is the, you can say, expandable form of MOSFET. तो प्यारे बच्चों इसने क्या किया, इसने क्या किया, इसने साइज को और कम किया, और फिर एक नई टर्म उजागर हुई जिसका नाम था माइक्रो ELECTRONICS. और प्यारे बच्चों उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, 1947 के बाद सॉलिड स्टेट ELECTRONICS टर्म का जन्म हुआ। यानी जो आज हम बोल रहे हैं जिसको ELECTRONICS, उसको पहले रेडियो टेक्नोलॉजी बोलते थे। 1947 से पहले बोलते थे रेडियो टेक्नोलॉजी। क्यों? हम, हम ये सोचते थे कि इसका काम यही है रेडियो कम्युनिकेशन, लेकिन बाद में जब ये हुआ तो पता लगा इसके तो बहुत सारे फायदे हैं, केवल रेडियो कम्युनिकेशन ही नहीं, और भी इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। हर चीज़ में आजकल तो हर चीज़ में यूज होता है, हर चीज़ ऑटोमेटिक है, और जहाँ भी ऑटोमेटिक चीज़ है वहीं पे ELECTRONICS. इवन आपकी कार है, उसकी चाबी है, आप लॉक करते हैं, उसमें ELECTRONICS यूज हो रहा है, ठीक है। एक्सरे मशीन है, जितनी भी डॉक्टर जो मशीन यूज करते हैं सब में ELECTRONICS है, ठीक है, सब में। इवन आप सब्जी खरीदने जाते तो जो एक डिजिटल तराजू होती है उसमें भी ELECTRONICS है। तो प्यारे बच्चों 1947 से पहले इसको रेडियो टेक्नोलॉजी कहा जाता था, बाद में फिर इसको ELECTRONICS कहा जाने लगा और सॉलिड स्टेट ELECTRONICS इसका और अच्छे से नाम बताया। अब प्यारे बच्चों फिर क्या हुआ, मॉसफेट आने से उन्होंने चीज़ों को और कॉम्पैक्ट कर दिया, चीज़ों को और छोटा कर दिया, इसलिए फिर इसका नाम हम क्या कहने लगे, माइक्रो ELECTRONICS, यानी अब हम चीज़ों को और रिड्यूस करने लगे। अब देखिए, एक टीवी होता था कभी, एक कैमरा होता था कभी, एक घड़ी होती थी, एक वॉकमैन होता था, टेप रिकॉर्डर होता था, सीडी प्लेयर होता था, है ना, कितनी सारी चीज़ें थी। उन सारी चीज़ों को और अगर उनको रखेंगे, अगर आपको ध्यान हो अपने बड़े भाई साहब से पूछना, आप वीडी-, वीडियो कैसेट रिकॉर्डर एक वीसीआर जो है वो होता था, एक सीडी प्लेयर तो शायद आप लोगों ने देखा होगा, डीवीडी प्लेयर भी आपने देखा होगा, कंप्यूटर भी आपने देखा होगा पुराने टाइम वाला। तो उन सारी चीज़ों को देखिए, वो जितने भी काम करते थे, अब वो सारा का सारा काम आपके पास जो हाथ में एंड्रॉयड फ़ोन है वो कर रहा है। यानी अब आप जो मेरा वीडियो देख रहे हैं एंड्रॉयड फ़ोन पे, कभी प्यारे बच्चों ये वीडियो लैपटॉप पे देखा जाता था, ठीक है, अब वो लैपटॉप वाला काम भी आप फ़ोन से करने लगे, ओके। तो ये सारा काम किसके, इसके मॉसफेट के कारण ही है कि चीज़ों को और छोटा कर दिया गया। और प्यारे बच्चों अभी और भी इस पे काम चल रहा है, अ, जिसमें हम इसको और भी छोटा करने वाले हैं। Micro means ten power minus six, ऐसा आपने एक वर्ड सुना होगा, नैनो टेक्नोलॉजी। नैनो टेक्नोलॉजी में हम क्या कर रहे हैं, we are trying to reduce the size, हम इन, इन चीज़ों के साइज को और छोटा करने जा रहे हैं, ठीक है प्यारे बच्चों। और आगे बढ़ेंगे तो एक फोटोनिक्स एक नई टर्म चली हुई है, जिसमें जो काम इलेक्ट्रॉन कर रहा है वो काम फोटोन करेगा, तो उसमें हम अभी नहीं जाएंगे, but this was our ELECTRONICS। और इसकी जगह कहाँ है पूरे फिजिक्स में, तो पूरे फिजिक्स में इसकी जगह है जो इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म हमने पढ़ा है, उसमें भी कहें इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिसिटी, उसके जो बेसिक प्रिंसिपल है उन्हीं का एप्लीकेशन है हमारा ELECTRONICS। तो इसको प्योर फिजिक्स में भी हम पढ़ते हैं और इंजीनियरिंग में भी पढ़ते हैं, ठीक है प्यारे बच्चों। तो that was the introduction of ELECTRONICS। Thanks for watching the video.